पाकिस्तान के प्रधान मंत्री इम्रान खान को एक बर फिर शर्मंदी की कास सामना करना पड़ रहा है सवाल को रूस ने सपश्ट किया कि पाकिस्तान के प्रधान मंत्री इम्रान खान को इस्टर एकनॉमिक फॉरुम में आमंत्रित नहीं किया गया है यह बैठक रूस की पोर्ट सिटी व्लादी वस्टोक में होने वाली है पाकिस्तानी मीडिया में पिछले सब्ता से ही रिपोर्ट चल रही थी कि इम्रान खान को रूस राष्ट्रपती व्लादमेर पुतिन से निमंत्रन मिला है रिपोर्ट्स में कहा गया था कि पिछले मही ने बिश्केइक में शंगाई सयोग संगटन की शिखरवारता के दौरान रूस की राष्ट्रपती व्लादमेर पुतिन ने पाक की प्रदान मंत्री इम्रान खान को आमंत्रित किया था रूस के विदेश मंत्राले ने सोमवार को अपने बयान में कहा हमारी संग्यान में दक्षिन एशियाय मीडिया की कुछ रिपोर्ट्स आई हैं जिसमें कहा गया है कि पाकिस्तान के प्रदान मंत्री इम्रान खान को व्लादि वस्टॉक में 4-6 सितंबर के दरान होने वाली इस्टन एकनॉमिक फॉरम की बैठक में गेस्ट आफ ओनर के तौर पर बुलाया गया है हम इस सम्मन में कुछ स्पष्टिकरन देना चाते हैं फॉरम के बैठक में आमंत्रित निताओ के बारे में इस्तिति साफ करने के लिए सोमवार को जारी बयान में कहा गया हम मंगोलिया के राष्ट्रपती एच बटू लगा भारत के प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी मलेशया के प्रधान मंत्री महातिर मोहमद और जापान की प्रधान मंत्री शिंजो आबे को व्लादी वस्टॉक में पहुंचने की उम्मीद करें हैं दोस्तों आपकी इस बारे में क्या रहा है हमें कमेंट करके जरूर बताएं और अगर आपको ये नियूस पसंद आई तो लाइक और शियर करें